मोदी नगर से हैं सुधा गुप्ता जी, स्वागत है आपका।
हाँ नमस्कार।
जी नमस्कार।
हाँ डॉक्टर साहब को भी मेरा नमस्कार।
आदाब, जय हिंद। बताइए सुधा जी,
डॉक्टर साहब मुझे वेरिकोज वेन्स की प्रॉब्लम है पैरों में।
वेरिकोस वेन बता रहे।
जी जी जी।
अच्छा, वो फूली हुई है नसें? नसें फूल गई हैं आपकी पैरों में?
हाँ जी हाँ जी लड़के फूल गई है और अगर मैं स्टॉकिंग पहने रखती हूँ सारा दिन और अगर नहीं पहनती हूँ तो बहुत ज़्यादा सूजन आ जाती है मेरे पैर में, एंकल में।
आपकी उम्र क्या है?
मेरी उम्र है सिक्सटी फाइव ईयर्स।
अच्छा देखिए, इसकी तकलीफ़ तो जा सकती है, सूजन भी जा सकती है, लेकिन नर्व को हम सुकेड़ नहीं सकते। बाकी सारी चीज़ें आपकी ख़त्म हो सकती हैं। और एक नुस्खा है, आप लिख लें, आसान भी है, आसान भी है, मुश्किल भी है। आसान ये है कि अलसी आप जानते हैं, अलसी ले लें, चार पाँच सौ ग्राम अलसी ख़रीद लें, इसको हल्का सा भून के पाउडर बना के रख लें। और एक आता है god siya, ठीक है, अलसी तो नकली नहीं मिलती, लेकिन god siya नकली बहुत मिलने लगा। मोदी नगर में भी नकली कई लोगों ने शिकायत की। तो असली god siya यानी काला गोंद कहते हैं इसे, कड़वा होता है जायके में, इसको ख़रीद लें और आधा ग्राम इसका पाउडर बना लें, ये रॉ मटेरियल है। और एक चम्मच अलसी, आधा ग्राम god siya खाएं नाश्ते के बाद, मिक्स करके खा सकते हैं। और रात को भी ऐसी खाएं खाने के बाद, दूध से या पानी से, जैसा आप चाहें, और बग़ैर चर्बी के दूध से लें अगर लेना है दूध से तो। पाँच सात दिन बाद फ़ायदा शुरू होता है। असली मिलना लाजिम है, नकली बहुत मिलता है। पंद्रह सोलह रुपये रोज़ का इलाज है, आप चाहें तो कोशिश कर सकते हैं, आपको फ़ायदा मुमकिन है।
जी नेक्स्ट कॉलर हैं हमारे साथ, स्वागत है आपका।
नमस्कार।
जी कर्नल वर्मा जी
नमस्कार।
नमस्कार।
जय हिंद।
आदाब साहब।
आदाब आदाब कर्नल साहब, वेलकम.
मेरे को तो बस एक सवाल एक ही है और बाकी आपने जो कहा कि इज्जत की बात की तो बहुत सारे चौबीस घंटे चलते हैं, हकीम है, तबीब है, नजूमी है, लेकिन जो कहते हैं ना कि आंखों से बड़ी कोई तराजू नहीं होती, तुलता है बसर जिसमें वो मीज़ान है आंखें, लफ्ज कुछ भी कहे इससे हकीकत नहीं छुपती है।
सही, हम्म, सही बात कहा आपने।
तो
सच्चे, आप सच्चे जौहरी हैं।
और क्या सवाल है?
तो एक बहुत दिनों का मैं अपना ख्याल आपके लिए सुनाना चाहता हूँ, तवज्जो चाहूँगा कि अच्छी सूरत को संवरने की जरूरत क्या है,
हम्म हम्म
सादगी में भी कयामत की अदा होती है।
वाह वाह।
तुम जो आ जाते हो मस्जिद में अदा करने नमाज, तुमको पता है कितनों की कजा हो जाती है।
हम्म ओ हो हो क्या शेर सुनाया है, कितनों की कजा होती है। और कोई सवाल?
सवाल यह है कि बच्ची ने लिखा है वो बाल धोने के लिए ये शिकाकाई, आंवला, रीठा और छोटी आड़, इसके अलावा और कुछ बनाना है इसके अंदर?
नहीं, मेरी तरफ से तो ये नुस्खा काफ़ी है।
हाँ।
अगर आपको कोई अच्छी चीज़ मालूम हो तो इसमें मिला सकते हैं। वैसे यही बहुत प्रचलित है। और देखिए आपने कितने सारे शेर सुना दिए, और मैं अगर शेर सुनाऊंगा तो मेरे फ़ोन में है और किसी की कॉल रह जाएगी, वक्त बहुत कम है, कभी और शेर सुना दूंगा। आपका बहुत शुक्रिया। आपकी आप आप जो है वो जहाँ दीदा आदमी हैं, आप जैसे आदमी को उससे मुझे सम्मान मिलना बहुत बड़ी बात है। मैं भी आपकी यकीन करें उतनी इज्जत करता हूँ और करता रहूँगा।
चलिए इसी के साथ अगले कॉलर हैं राजस्थान से दीपक जी, स्वागत है आपका।
जी डॉक्टर साहब आदाब।
जी,
आदावर साहब,
सर वो मेरे पिताजी को बार बार फुंसी हो जाती है, वो मिट नहीं रही है।
फुंसी हो जाती है।
हाँ वो पका वाली फुंसी छोटी टाइप में।
ठीक है।
जी,
जी।
ये देखिए गोंद मोरिंगा सफ़ेद आता है, असली वाला ले लें, ये सफ़ेद वाला ही लेना है, कोई लाल दे पीला दे या नकली दे तो नहीं लेना, असली मिल जाए तो एक ग्राम पानी में मिला के रोज़ाना पिला दिया करें, या बगैर चर्बी के दूध में मिला के पिला दिया करें, इनका ये रोग ठीक होना मुमकिन है।
तो दीपक जी छोटा सा नुस्खा जो आपको जल्द से जल्द अपनाना है, लेकिन एक बात से आप लोगों को दर्शकों मैं यहाँ पे सावधान करती आ रही हूँ कि मार्केट में अगर आपको कोई भी रॉ मटेरियल दिखता है, मिलता है, चाहे वो किसी परचून की शॉप पे ही क्यों ना हो, असली नकली में पहचान कर लीजिए, क्योंकि नकलची बहुत ज़्यादा हो चुके हैं, आप लोग ठगी के शिकार हो सकते हैं। हमारा हेल्पलाइन नंबर लगातार आप लोगों के सामने फ्लैश किया जा रहा है, आप इस पर कॉल कीजिए और ये पता कर लीजिए कि जो आपको रॉ मटेरियल मिला है क्या वो असली है या नकली है। हकीम साहब की कंपनी से मंगवाना चाहते हैं तो हेल्पलाइन नंबर पे ही आप लोग कॉल कर सकते हैं, लेकिन इंतजार के साथ डिमांड क्योंकि बहुत ज्यादा होती है रॉ मटेरियल्स की। इसी के साथ अगले कॉलर हैं, बात कर लेते हैं। स्वागत है आपका।
ठीक है।
क्या नाम है?
उषा देवी।
जी, आपका सवाल?
सवाल ये है कि हमें टीबी के हम मरीज़ हैं।
टीबी के मरीज हैं?
डायबिटीज डायबिटीज
क्या प्रॉब्लम है आपको?
हमें हमको ये है कि सीने में दर्द होता है।
सीने में दर्द होता है?
और हाँ और, और गला गला भरा भरा रहता है हमारा।
टीबी के मरीज़ हैं।
जी।
और देखिए, टीबी का सबसे अच्छा इलाज एलोपैथ में है, जो आप दवा ज़रूर ले रहे होंगे। इसमें तीन महीने, छः महीने, नौ महीने तक भी इलाज कर सकते हैं। इस इलाज पर अच्छी ग़िज़ाएँ खाना ज़रूरी है, नहीं तो टीबी के इलाज में फ़ायदा कम होता है या मुश्किल से होता है। आप यूनानी दवा साथ में ले सकते हैं, लेकिन टीबी का इलाज मैं तस्लीम करता हूँ कि एलोपैथ में बहुत अच्छा है, लेकिन ग़िज़ा खाना बहुत ज़रूरी है। आप देखिए, फेफड़ों वाला इलाज, जो भी फेफड़े को दवा फ़ायदा करती है वो लें, इम्यूनिटी की दवा लें। और एक नुस्खा मैं अक्सर बताता हूँ, सपिस्तान, उन्नाब, अलसी सौ सौ ग्राम और पीपलें तीस ग्राम, इनको पाउडर बना के एक चम्मच रोज़ाना सुबह निहार मुँह गर्म पानी के साथ लिया करें। खट्टी चीज़ें छोड़ दें और लगातार जब तक टीबी का इलाज टीबी का इलाज चले, जब तक इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ये उस दवा की भी बहुत मदद कर पाएगा।
जी, मेरठ से हैं जनक सिंह जी, स्वागत है आपका। हेलो जनक सिंह जी, आपको मेरी आवाज मिल पा रही है?
हाँ जी मिल रही है।
जी बोलिए, अपना प्रश्न कर लीजिए।
हाँ मेरा डॉक्टर साहब को नमस्कार।
आदाब साहब, जय हिंद।
हाँ डॉक्टर साहब मेरी जो पत्नी है
हम्म।
उनकी टांगों में घुटनों में बहुत ज़्यादा दर्द है।
उम्र क्या है उनकी?
उनकी उम्र है पचपन साल।
हाँ देखिए, कैसा भी दर्द हो, टांगों में हो, घुटनों में हो, कमर में हो, एक गोंद का मैं अक्सर जिक्र करता हूँ, अगर असली मिल गया तो उनको फ़ायदा मुमकिन है। ये गोंद स्याह कहते हैं इसे हम लोग, और आम भाषा में इसे काला गोंद कहते हैं, लेकिन दुकानदारों ने ये नकली बहुत रख रखा है कि जगह हलवा दे देते हैं, कुछ दे देते हैं। असली god siya लें, आधा आधा ग्राम सुबह शाम खिलाएं नाश्ते और खाने के बाद। और वेस्टर्न टॉयलेट, ऐसा कुर्सी वाला उनके पास शौचालय होना चाहिए, तो उनको फ़ायदा होना मुमकिन है।
सुरेश देवी जी हैं हरियाणा से, स्वागत है आपका।
हाँ जी नमस्कार।
जी नमस्कार।
हकीम जी नमस्कार।
जय हिंद, आदाब।
जय हिंद सर। सर मेरे तीन सवाल हैं।
हम्म।
जैसे मेरी बहन की बेटी है उसकी हाइट कम है वो पंद्रह साल की है।
हम्म।
हम्म।
और दूसरा सवाल है मेरा पाँच साल से वज़न बढ़ गया है।
हम्म।
मैं नींद की दवाइयाँ लेती हूँ उन उनके बाद मेरा वज़न बढ़ गया है।
हम्म।
और तीसरा सवाल है कि मेरी ट्यूबें ब्लॉक हो रही हैं जैसे हम टेस्ट ट्यूब करवाना चाहते हैं उनके लिए कोई उपाय हो तो बताओ दोनों ट्यूबें बंद है।
आपकी उम्र क्या है?
दो मेरी सैतालीस साल है।
ठीक है
मेरे मेरे पास दो बेटी हैं।
जी।
ठीक है, ठीक है। हाँ देखिए, पहला सवाल क्या है?
पहला सवाल है कि इनकी बच्ची है पंद्रह साल की, हाइट कम है।
अभी गुंजाइश हो सकती है उसमें। गोंद मोरिंगा सफ़ेद असली, नकली बहुत मिल रहा है। एक ग्राम रोज़ाना पानी में, दूध में या नारियल पानी में मिला के रोज़ाना एक बार दें। सफ़ेद गोंद मोरिंगा, ये नकली बहुत मिलता है, असली लेने की जिम्मेदारी आप लें और बच्ची को फ़ायदा मुमकिन है। दूसरा सवाल,
इनका खुद का सवाल है कि इनका वेट बढ़ गया है और इन्हें लगता है कि नींद की दवाइयाँ लेने से और ट्यूब ब्लॉक है इनकी दोनों।
तो देखिए, एक एक दवा बता रहा हूँ, ये तीनों को आपके रोगों में फ़ायदा करेगी। आपकी नींद की गोली भी छूट सकती है, वज़न भी कम हो सकता है और ट्यूब्स भी खुलना मुमकिन है। देखिए दवा एक है लेकिन काम बहुत कर, कार्य बहुत करती है। एलोवेरा का सिरका, सिरका विनेगर, एलोवेरा का विनेगर तीन चम्मच या चार चम्मच, छोटे चाय के चम्मच, एक गिलास पानी में डालें, एक चुटकी में जितना खाने का सोडा आए वो उसमें डालें, मिक्स करें और रात के समय जब भी आपका सोने का समय हो, सोने का समय हो तो उस वक्त पी कर सो जाया करें। ये तीनों काम आपके लिए ये करते हैं। आप भरोसा रखें कि अगर आपने असली चीज़ें ली तो आपको फ़ायदा मुमकिन है।
जी, दो ही सवाल थे हकीम साहब।
तीसरा, अच्छा,
चलिए इसी के साथ अगले कॉलर हैं हापुड़ से ब्रह्म सिंह जी हमारे साथ, स्वागत है आपका।
नमस्ते मैडम।
जी नमस्कार।
हकीम जी को आदाब।
आदाब साहब, जय हिंद। ब्रह्म सिंह जी, कहिए क्या सवाल?
बड़े भाई एक दिन पहले बात हुई थी लेकिन बात हमारी बीच में कट गई, लास्ट टाइम पे फोन मिला तो बात पूरी नहीं हो पाई थी।
अच्छा अच्छा अच्छा।
हाँ, मुझे एक दर्द की शिकायत थी, मेरे पैर के पंजों से स्टार्ट हुआ।
जी जी जी, मुझे याद आ गया।
और वो आ गया जी।
जी।
तो अब इसमें मेरी पसलियों में भी दर्द है, एक मेरी जो है नींद बहुत कम हो गई और भूख कम हो गई।
हम्म।
ठीक है, ठीक।
गोंदसिया मैंने आपका शुरू कर दिया है,
हम्म।
अच्छा, कुछ
करीब मुझे चार पांच रोज हो गए गोंदसिया लेते हुए,
अच्छा अच्छा, चार पाँच तो कम ज़्यादा तो नहीं हुआ अभी?
तो वो तो मैंने शुरू कर दिया। नहीं, अभी तो यथास्थिति है जी।
अभी वैसे ही है।
हाँ जी, एक मुझे अपनी मिसेज के विषय में भी बात करनी थी।
अच्छा देखिए, ठीक है ठीक है ठीक है। अच्छा मेरी बात सुनिए, आज टाइम है, हमें अफसोस था कि आपसे बात पूरा जवाब नहीं दे सके। कभी कभी ये भी मजबूरी होती है, ये टेलीविज़न वाले जो है ना बड़े ऐसे होते हैं, फ़ौरन ही वक्त पर ही इन्हें सब कुछ चाहिए। मेरा दिल चाह रहा था कि मैं आपको जवाब दूं और भगवान ने मेरी सुन ली। गोंद आपने शुरू कर दिया, ये पाँच सात दिन बाद फ़ायदा शुरू करता है। आप ये देखें कि दो परसेंट लोगों का दर्द बढ़ता है और फिर कम होता है, और अट्ठानवे परसेंट लोगों का दर्द कम होता चला जाता है। बढ़ा नहीं है तो कम ही होगा, और रोज़ाना ज़रा सा फ़ायदा देता है। एक पंद्रह दिन में आपको महसूस होने लगेगा कि फ़ायदा होने लगा। वज़न नहीं उठाएं बिल्कुल भी, वेस्टर्न टॉयलेट इस्तेमाल करें, कुर्सी वाला शौचालय। और जो नींद नहीं आती उसके लिए आप रात के समय जब सोने का वक्त हो जाता है, जो हर आदमी का अलग वक्त होता है, तो उस वक्त आप तीन या चार चम्मच जैतून का सिरका, जैतून का सिरका एक गिलास पानी में मिलाकर पी के सोया करें। और खूब भगवान से मदद मांगते हैं, फ़ायदा भगवान करता है, नाम मेरा होता है। वज़न ना उठाएं, मेहनत ना करें कुछ दिन इलाज के दौरान, और वेस्टर्न टॉयलेट इस्तेमाल करें, आपको फ़ायदा मुमकिन है।